नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपको बताना चाहती हूँ कि पीरियड मिस होने के बाद में आखिर प्रेगनेंसी नेगेटिव क्यों आती है। फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें। अब बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। महिलाओं को मासिक धर्म यानी कि पीरियड्स के रुक जाने के बाद कम से कम कुछ दिन रुककर इस टेस्ट को करना चाहिए, जिससे एचसीजी के सही स्तर का पता लगाया जा सके कि आप गर्भवती है या नहीं। क्योंकि देखा गया है कि अगर महिलाएं जल्दबाजी में 10 दिन के अंदर ही टेस्ट कर लेती है तो रिजल्ट नेगेटिव ही प्राप्त होते हैं। इसलिए कम से कम 2 सप्ताह या 10 दिन के बाद ही इस टेस्ट को करना चाहिए, जिससे आपको काफ़ी बेहतर रिजल्ट मिलेंगे। आज हम आपके लिए नेगेटिव प्रेगनेंसी टेस्ट के कारणों के बारे में बता रहे हैं, जो कि आपके लिए जानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। फ्रेंड्स, अब मैं आपको बताती हूँ कि आखिर प्रेगनेंसी नेगेटिव आने के कारण क्या-क्या होते हैं। पहला कारण है यूरिन का पतला होना। अगर आपको बताना हो तो जान ले कि कई बार यूरिन को पतला होने के कारण भी प्रेगनेंसी टेस्ट में रिजल्ट नेगेटिव आ जाते हैं, जिससे महिलाएं कंफ्यूज हो जाती है कि वह इस बार मां बन पाएगी या नहीं। क्योंकि देखा गया है कि यूरिन के पतला होने के वजह से ही टेस्ट के लिए जो तत्व आवश्यक होते हैं उसमें कमी आ जाती है, जिस वजह से सही रिजल्ट नहीं मिल पाते हैं। वहीं कई बार ज़्यादा पानी पीने की वजह से भी यूरिन पतला हो जाता है, जिसके चलते टेस्ट नेगेटिव रिजल्ट दिखाता है। अगला कारण है सही समय पर टेस्ट ना करना। प्रेगनेंसी का टेस्ट को करने का भी एक समय होता है, अगर उस वक्त में यह टेस्ट ना किए जाए तो इसका रिजल्ट नेगेटिव ही आता है। इसलिए अगर आप इस टेस्ट को करना चाहती है और बेहतर परिणाम देखना चाहती हैं तो इस टेस्ट को हमेशा सुबह उठकर पहली बार बाथरूम जाने पर ही करें, क्योंकि अगर आप सवेरे के समय ही प्रेगनेंसी टेस्ट करेंगी तो आपका रिजल्ट बहुत ही अच्छा आएगा। क्योंकि इस समय बता दें कि बॉडी में मौजूद एचसीजी के सही स्तर का भी पता चल जाता है। अब मैं आपको बताती हूँ अगला कारण, समय से पहले किट का इस्तेमाल करना, जो कि काफ़ी महिलाएं कर लेती है। महिलाओं को ये बात पता होनी चाहिए कि मासिक धर्म के कम से कम 10 दिन के बाद ही आपको प्रेगनेंसी टेस्ट करना चाहिए, क्योंकि बॉडी में अंडे के निषेचन के ठीक बाद ही टेस्ट करना बिल्कुल सही नहीं होता है। वही टेस्ट करने पर आपको कोई सही रिजल्ट भी नहीं मिलता है, जिसके चलते किट भी आपको बेकार चली जाती है, क्योंकि मानसिक धर्म के तुरंत बाद आप गर्भधारण का पता नहीं लगा सकते हैं। इसलिए बेहतर रिजल्ट पाने के लिए मानसिक धर्म के बंद होने के कम से कम 10 दिन के बाद ही आपको किट का इस्तेमाल करना है। फ्रेंड्स, आपको यह बात जानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि कई महिलाएं ऐसी होती है कि पीरियड मिस होने के दो दिन के बाद या तीन दिन के बाद ही प्रेगनेंसी टेस्ट कर लेती है, तो उनको अच्छे से रिज़ल्ट नहीं मिल पाता है। अगर वो अपनी प्रेगनेंसी टेस्ट करना चाहती है तो वो कम से कम सात या दस दिन के बाद ही प्रेगनेंसी टेस्ट करे तो उनके लिए बहुत ही अच्छा होगा। अगला कारण है प्रेगनेंसी टेस्ट किट का बेकार होना। प्रेगनेंसी टेस्ट किट को खरीदते वक्त हमेशा महिलाओं को उस किट की डेट को हमेशा चेक कर लेना चाहिए। इसकी डेट दिखने के बाद ही इसे महिलाओं को खरीदना और तुरंत इस्तेमाल कर लेना चाहिए, क्योंकि जान ले कि डॉक्टरों के मुताबिक प्रेगनेंसी टेस्ट किट खुलने के बाद सिर्फ 10 घंटे के लिए ही सही रह पाता है, उसके बाद यह बेकार हो जाता है। अब मैं आपको बताती हूँ अगला कारण, पहले अनुमान ना लगाने जाने वाले हार्मोन्स। हार्मोन्स का महिलाओं की लाइफ में काफ़ी बड़ा स्थान होता है। देखा गया है कि कई बार बॉडी में हार्मोन्स की मात्रा इतनी ज़्यादा हो जाती है कि इसके रिजल्ट सही नहीं मिल पाते हैं, जिसके चलते या तो टेस्ट में प्रेगनेंसी टेस्ट नेगेटिव आ जाता है। वहीं महिलाओं के बारे में तो सभी अच्छे से जानते ही हैं कि वह कितनी वहमी होती है। अपने वहम के चलते कई बार संभोग किए बिना ही प्रेगनेंसी टेस्ट कर लेती है, जो कि उन्हें ऐसा नहीं करना चाहिए। तो फ्रेंड्स, यही थे प्रेगनेंसी टेस्ट नेगेटिव आने के कारण। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you friends, मिलते हैं अब अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।